हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका यूट्यूब स्टडी चैनल्स में। आप सभी ने 24 मार्च को हिंदी की परीक्षा कंप्लीट किया है और आने वाली परीक्षा आपका 30 मार्च 2022 को इंग्लिश का होने वाला है। इंग्लिश की परीक्षा हिंदी की परीक्षा से थोड़ा कठिन विषय है, उसमें से आपका English Grammar थोड़ा सा एक और कठिन प्रश्न बन जाता है। उसमें से आपको आज हमने नरेशंस और डिग्री के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को बताएंगे, जिसमें से आपका नरेशन और डिग्री दो दो नंबर के दोनों क्वेश्चन, दो दो क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से आपको एक एक क्वेश्चन करने होते हैं। उसके बाद इस वीडियो के बाद से तुरंत एक वीडियो बनाऊंगा, उसमें रिमूव टू के बारे में और सिंपल सेंटेंस को कैसे कंपाउंड में चेंज करते हैं, कंपाउंड को कैसे कॉम्प्लेक्स में चेंज करते हैं, इस पर आपको वीडियो बन के आएगी। तो चलिए अंत तक बने रहिएगा इस वीडियो में। चलिए क्वेश्चन नंबर पहले की तरफ देखते हैं। जो क्वेश्चन नंबर पहला है आपका वो है कि Priya, Priya said to me Ratan has been reading for two hours. देखते हैं ये डायरेक्ट स्पीच में दिया है, इसको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। तो इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है तो इससे पहले एक वीडियो हम बनाए थे आपके लिए इनडायरेक्ट स्पीच के लिए। चलिए फिर से हम रिवाइज कराते हैं। इसमें से सबसे पहले चेंज करते हैं रिपोर्टिंग वर्ब, यहाँ कंजक्शन का यूज करते हैं हम, यहाँ पर टेंस चेंज करेंगे और नियरनेस डिस्टेंस तो इसमें है नहीं होता तो चेंज करते। चलिए सबसे पहले तो देखते हैं ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है यह सेंटेंस के अनुसार चेंज होता है और यह सेंटेंस असर्टिव सेंटेंस में दिया गया है। क्यों, कैसे पता चल असर्टिव सेंटेंस में है? यह सब्जेक्ट से शुरू है, फुल स्टॉप पर खत्म है, इसलिए असर्टिव सेंटेंस है। असर्टिव सेंटेंस है तो असर्टिव सेंटेंस को हम सेड टू को टोल्ड में चेंज करते हैं तो ये आपका चेंज हो जाएगा। प्रिया सेड टू को किसमें चेंज करेंगे, प्रिया टोल्ड, ये हो जाएगा आपका मी, प्रिया टोल्ड मी। इसकी जगह पर हम कंजक्शन का यूज करेंगे और असर्टिव सेंटेंस में कंजक्शन that लगता है, तो that. Ratan third person है, थर्ड पर्सन तो चेंज नहीं होगा तो रतन का रतने हो जाएगा रतन। देखिए टेंस होगा, टेंस चेंज होगा। क्यों टेंस चेंज होगा? कि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है, जब पास्ट में तो हैज बीन हैड बीन में चेंज हो जाएगा, हैड बीन। ये तो रीडिंग है तो रीडिंग रह जाएगा। और रीडिंग फॉर टू आवर्स, इसमें कुछ चेंजिंग होने वाला नहीं है, बिल्कुल शॉर्ट टाइम में इसको ऐसे ही क्या करेंगे आप लोग नोट कर देंगे, इसमें चेंजिंग नहीं होगी। चलिए अगले टेंस की तरफ देखते हैं। जो अगला टेंस है the teacher sentence, sorry अगला sentence, the teacher said to the students do you remember the lessons well. यहाँ पर कह रहे हैं ना कि ये जो दिया गया इसको रिपोर्टिंग वर्ब बोलते हैं, इसको रिपोर्टेड स्पीच बोलते हैं। इसको हमको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है तो यहाँ पर रिपोर्टिंग वर्ब चेंज करेंगे, कंजक्शन का यूज करेंगे, यहाँ पर पर्सन चेंज करेंगे, टेंस चेंज करेंगे और नियरेस्ट डिस्टेंस तो हाई नहीं, नहीं चेंज करेंगे। चलिए रिपोर्टिंग वर्ब चेंज करते हैं। रिपोर्टिंग वर्ब चेंज होता है आपका इस सेंटेंस के अनुसार, और ये दिया गया सेंटेंस क्वेश्चन पूछ रहा है, क्वेश्चन मार्क लगा है, इसका मतलब ये सेंटेंस आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस है। इंटरोगेटिव सेंटेंस में सेड टू को आस्क्ड में चेंज कर देते हैं तो हो जाएगा आपका कि the teacher, the teacher said to को किसमें, the teacher asked, यहां पर स्टूडेंट है तो स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स यहाँ पर कनेक्टर के रूप में, कनेक्टर कंजक्शन के रूप में हम लगाते हैं इसमें, जब सेंटेंस इंटरोगेटिव सेंटेंस में क्या बोलते हैं यस और नो टाइप्स में होना, तो कंजक्शन के रूप में इफ या वेदर लगाते हैं। तो यहाँ पर आपका लग जाएगा इफ, इफ लग गया। उसके बाद से हम इस सेंटेंस को असर्टिव बना देते हैं। तो यहाँ पर पहले सब्जेक्ट को लिखेंगे, सब्जेक्ट लिखेंगे तो सब्जेक्ट देखिए चेंज होगा, पर्सन चेंज होगा ना, तो ये आपका सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन आपका ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। तो ऑब्जेक्ट यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट होता, स्टूडेंट्स प्लूरल है ना, तो यहाँ पर ही लगता, लेकिन ये प्लूरल है इसलिए दे लगेगा। तो if they, ये रिमेंबर है ना, तो देखिए यहाँ से प्रेजेंट इंडिफिनिट है, प्रेजेंट इंडिफिनिट को पास्ट इंडिफिनिट में चेंज करते हैं, तो रिमेंबर में ईडी लग जाएगा, रिमेंबर्ड, रिमेंबर्ड। The lesson well को तो चेंज नहीं करना है, कहें कि नियरनेस डिस्टेंस चेंज होता है, नियरनेस डिस्टेंस यहाँ पर है ही नहीं। अब चलिए देखते हैं अगले अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। He said to us who has scolding us. देखिए यहाँ पर ये इंटरगेटिव सेंटेंस है, लेकिन इंटरगेटिव का सेकेंड टाइप है, ये डब्ल्यू एच टाइप वाला है। देखिए कैसे चेंज करते हैं इसको, तो रिपोर्टिंग वर्ब तो आपका चेंज होगा सेंटेंस के अनुसार, तो हो जाएगा ही। रिपोर्टिंग वर्ब सेड टू को आस्क्ड में चेंज कर देंगे, और ये अस है तो यहाँ पर अस। अब देखिए करेक्टर कैसे लगाएँगे, तो इफ या वेदर वाला लगाते थे कब, जब यस और नो टाइप्स का होता था तब। जब डब्ल्यू एच का टाइप का है ना, तो डब्ल्यू एच टाइप में डब्ल्यू एच टाइप वाला वर्ड ही कंजक्शन का काम करता है, तो डब्ल्यू एच वाला वर्ड हो गया। उसके बाद सेंटेंस को क्या बना देते हैं, असर्टिव। तो देखिए ध्यान से, who was, was है ना, वाज स्कोल्डिंग, सॉरी वाज नहीं इज होगा, तब इसको इसको चेंज करें किसमें, वाज में। तो who was, ये स्कोल्डिंग है तो स्कोल्डिंग हो जाएगा। अब देखिए अस है ना, अस क्या है, तो यह अस फर्स्ट पर्सन का ऑब्जेक्टिव केस में लिया गया है। तो यहाँ पर फर्स्ट पर्सन आपका ही है ना, तो ही के अनुसार क्या लग जाएगा, हिम लग जाएगा। अब यहाँ से देखते हैं अगले क्वेश्चन चार नंबर की तरफ कि Ramesh said to me come here. देखिए यह आपका इंपरेटिव सेंटेंस है, कम here कैसे चेंज होगा, तो ये रमेश है तो रमेश। अब देखिए ये रिपोर्टिंग वर्ब कैसे चेंज होगा, तो रिपोर्टिंग वर्ब जब भी आपका ये इंपरेटिव सेंटेंस में रहता है तो यह आपका ऑर्डर, रिक्वेस्ट या एडवाइस में चेंज होता है। तो यह कम here का मतलब कि ऑर्डर ही दे रहा होगा, तो रमेश हो जाएगा रमेश ऑर्डर्ड, आई मी है तो मी। अब देखिए इसका कंजक्शन क्या क्या लगेगा, तो जब इंपरेटिव सेंटेंस होता है तो कंजक्शन टू लगता है, टी ओ टू। ये कम here तो चेंज नहीं होगा, तो कम here है तो कम here नहीं, here change होगा। Here किसमें चेंज होगा, देयर में। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ, the captain said to the players hurrah we have won the match. ये देखिए सेंटेंस पहचानिए ये किस टाइप का सेंटेंस है। यह सेंटेंस मार्क का एक्सक्लेमेशन लगा है ना, ये अचानक भावनाओं को पैदा करता है। वह सेंटेंस कौन सा होता है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस होता है। और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में देखिए यहाँ पर exclaimed, exclaimed with sorrow, exclaimed with joy, जिस तरह की भावना होती है सेंटेंस में उसी टाइप के चेंज करते हैं। तो यहाँ पर the captain है तो the captain हो जाएगा, the captain सैड टू चेंज होगा। देखिए ये खुशी मना रहा है कि दुखी मना रहे हैं, तो खुशी मना रहे हैं क्योंकि मैच इन्होंने जीता है, तो खुशी के लिए विथ जॉय होता है, तो exclaim, exclaimed with joy, the captain exclaimed with joy. यहाँ पर अब देखिए, यहाँ पर the players लिखे तो, अ, लिख सकते हैं, नहीं तो छोड़ भी सकते हैं। यहाँ पर कनेक्टर के रूप में क्या लगा है, कनेक्टर के रूप में दैट लगता है। कब, जब सेंटेंस एक्सक्लेमेटरी में होता है तब। तो यहाँ पर हो गया आपका डाइट। अब देखिए यहाँ से ये जो मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन लगा है ना, चाहे मार्क ऑफ ये, अ, एक्सक्लेमेटरी जो वर्ड है इसको छोड़ देते हैं। यहाँ पर जो वी है सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा the captain. The captain सबके लिए बात कर रहे हैं ना, तो दे लगेगा। दे आ हैव तो लगता है किसमें, हैव का चेंज हो जाएगा हैड में। अब वोन है तो वोन, द मैच है तो मैच। इस तरह से आपका सेंटेंस चेंज हो गया। अगला सेंटेंस देखते हैं, he said to me my father will come tomorrow. यहां से देखिए he said to me, पहले देखिए ही और सेड टू को किसमें चेंज करेंगे, तो सेंटेंस के अनुसार सेंटेंस किसमें है, फुल स्टॉप से समाप्त हो रहा है, सब्जेक्ट से शुरू, असर्टिव सेंटेंस। असर्टिव सेंटेंस में इसका मतलब कि सेड टू को टोल्ड में, तो ही टोल्ड, ये मी है ना, तो मी है तो मी। अब यहां से देखिए my father third person, third person no change, तो यहां पर ही टोल्ड मी, कंजक्शन के रूप में क्या लगाएंगे, that. My father है तो आपका हो जाएगा नो चेंज होगा ना, तो my father. आ will को चेंज करते हैं किसमें, वुड में। आ कम, आ टुमारो को क्या बोलते हैं, the following day, the following day. अब देखिए यहां से अब अगले पेज में आपका डिग्री चेंज करा रहे हैं। देखिए दूसरे पेज में यहां से आपका हमने डिग्री के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लाए हैं। Amitabh Bachchan is the best actor, इसको चेंज दिया गया है the best. The best जब भी लगता है ना तो ये सुपरलेटिव डिग्री है, इसको चेंज करना है किसमें, पॉजिटिव डिग्री में। उसके बाद से दिया गया सेंटेंस को चेंज करना है कंपैरेटिव में, उसके बाद से सुपरलेटिव में। देखिए कैसे चेंज करेंगे, तो Amitabh Bachchan is the best actor, इसका मतलब कि अमिताभ बच्चन जैसा कोई भी, अ, बेस्ट एक्टर नहीं है, इसका मतलब कि अमिताभ बच्चन ही सबसे बेस्ट एक्टर है। तो यहां पर कैसे चेंज होगा, किसमें चेंज करना है, पॉजिटिव में ना, तो देखिए यहां से तो नो अदर से चेंज करें, no other actor is as, अब बेस्ट को गुड होता है ना, तो as good as Amitabh Bachchan, Amitabh में कैपिटल, अमिताभ बच्चन। चलिए सेकंड देखते हैं। जो सेकंड है आपका ना, सेकंड करना कि Ranjani is a, Ranjani is as beautiful as Ritika. इसको चेंज करना है किसमें, इसको चेंज करना है आपका कंपैरेटिव डिग्री में। जब कंपैरेटिव डिग्री में आपका चेंज करना है तो देखिए ध्यान से, Ritika, Ranjani is as beautiful as Ritika, मतलब कि रंजनी उतना ही बुद्धिमान है जितना कि रितिका, मतलब रितिका रंजनी से ना अधिक बुद्धिमान है ना रंजनी रितिका से बुद्धिमान है। इसका मतलब बोल देंगे इसको कि Ritika, Ritika is not more intelligent, more intelligent than Ranjani. इसका मतलब कि Ritika is not more intelligent, Ritika उत-, अधिक बुद्धिमान नहीं है then Ranjani, माने रंजनी से, मतलब उतना ही बुद्धिमान है। और देखिए ये मोर हो गया कंपैरेटिव डिग्री में और ये सेंटेंस भी चेंज हो गया किसमें, कंपैरेटिव डिग्री में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ चलते हैं। करने की no other newspaper is as popular as Hindustan Times, मतलब कि ऐसा कोई भी पेपर नहीं फेमस है जितना कि हिंदुस्तान फेमस है। देखिए यहाँ पर इसको चेंज करने हैं आपका सुपरलेटिव डिग्रीज में, इसका मतलब कि Hindustan Times is the, uh, most uh, ये पॉपुलर का, uh, सुपरलेटिव डिग्री का हो जाएगा मोस्ट पॉपुलर, तो लिखेंगे the Hindustan Times, the Hindustan Times is, ये इस पॉपुलर कराएँगे ना तो most popular, most popular, most popular, the Hindustan Times is most popular all of newspaper, all of newspaper, मतलब सारे न्यूज़पेपर से सबसे फेमस क्या है, सबसे फेमस आपका हिंदुस्तान टाइम्स है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ करना कि Varanasi, Varanasi is busier than any other town in UP, माने बनार, वाराणसी is busier, Banarasi बहुत बिजी माने बिजियर टाउन है अदर टाउन से, कस्बा उत्तर प्रदेश के अदर कस्बाओं में से वाराणसी क्या है, अधिक बिजी है। तो देखिए यहाँ से देखिए जब भी एनी अदर आता है ना तो एनी अदर को नो अदर से चेंज करते हैं, तो no other town in UP, no other town in UP, in UP is, इसको अच्छा कैसे चेंज करना है, देखिए इसको, अ, पॉजिटिव में चेंज करना है, तो no other town, no other town in UP is busy as Varanasi, Varanasi माने वाराणसी जितना बिजी है उतना अन्य कोई भी बिजी नहीं है। अब देखिए यहां से Gold is costlier than most other animals. Most other, most other को एनी अदर से, मोस्ट अदर को एनी अदर में चेंज करते हैं। मोस्ट अदर को किसमें, मोस्ट अदर को आपको एनी अदर में चेंज करते हैं। एनी अदर, ध्यान से देखिए, यहां से आपका एनी अदर में चेंज कर दे, अच्छा है करना gold is costlier than most other metals. इसका मतलब ना जो कुछ और भी, अ, मेटल्स हैं जो कॉस्टलियर हैं गोल्ड ही के जैसा, माने कुछ ही हैं। तो यहां पर लिखेंगे very few, very few metals are as costly as gold, माने गोल्ड के जैसा कुछ ही, कुछ ही धातु ऐसे हैं जो गोल्ड की जैसे कॉस्टली हैं। यही मतलब था इसका, यही मतलब है इसका। और ये आपका आईएस और आईएस बता दिया कि चेंज हो गया आपका पॉजिटिव डिग्री में, यहां पर पॉजिटिव में चेंज करना था, पॉजिटिव डिग्री में। चलिए धन्यवाद। अगला तुरंत वीडियो आपके लिए पेश होगा, वो होगा remove to. Remove to, remove to में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आते हैं, आएगा आपका फिक्स आएगा, लेकिन हाँ ये बहुत आसान रिमूव टू जैसे में होता है ना, इसी वीडियो में नहीं, वीडियो लंबा हो जाएगी, अगले वीडियो में दे रहे हैं ना। रिमूव टू का मतलब जैसे ना कि Ramesh is too weak, Ramesh बहुत ही कमजोर है, उसको उतना होना नहीं चाहिए, मतलब Ramesh is so weak that it is not a proper, उतना उचित नहीं है जितना कि वह कमजोर है। ऐसे बनाएंगे। उसके बाद से कुछ ऐसे वीडियोज रहेंगे, अ, कुछ ऐसे क्वेश्चंस रहेंगे जो सिंपल सेंटेंस से कंपाउंड में चेंज करना होगा, कंपाउंड से सिंपल सेंटेंसेस में चेंज होगा। जल्द ही आपके सामने वो वीडियो प्रोवाइड करने जा रहे हैं। चलिए इतना के लिए धन्यवाद।